एपीजे अब्दुलकलाम ने कहा है अगर कोई भी इंसान अपने भविश्य को बदलना चाहता है तो सबसे पहले उसको अपने दिन चर्या को बदलना होगा कोई अपनी लाइफ में किस हद तक सफल होगा ये इस पर डिपेंड करता है वो अपने दिन की शुरुआत कैसे करता है तो आज के इस वीडियो में हम इस टॉपिक के उपर बात करने वाले हैं कि ऐसी कौन सी तीन आदते हैं जो एक आम इंसान को सक्सेसफुल इंसान बना देती है नमबर एक सुबह जल्दी उठना 99% तो सफल और काम्याब लोगों का कहना है कि कोई भी इंसान अगर अपनी लाइफ में सफल होना चाहता है तो सबसे पहले उसको सुबह चार बजे अपने विस्तर को छोड़ देना चाहिए क्योंकि सुबह का ऐसा समय होता है जिस वक्त आदी दुनिया सो रही होती है पूरा माहौल शान्त होता है जिससे हम किसी भी काम को फुल एनरजी और फुल जोश के साथ करते हैं इसी लिए कोशिश कीजिए कि सुबह जल्दी उठ जाए आदत नमबर दू सुबह उठने के बाद क्या करें दोस्तों बहुत लोग तो सुबह उठतो जाते हैं लेकिन उठने के बाद उन्हें क्या करना है ये पता ही नहीं होता है जिसकी वजह से वह उठकर फिर सो जाते हैं और कुछ लोग सुबह उठते हैं अपने मोबाइल चेक करने लग जाते हैं जिसकी वजह से उनका सारा दिन बेकार जाता है। ऐसा माना जाता है कि दिन की शुरुवात अगर अच्छी हो, तो पूरा दिन सही से जाता है। पूरा दिन हम उर्जा से भर पूर रहते हैं। और हमारा माइंड भी सही रहता है। अब सवाल यह उठता है कि सुबह उठते ही हमें ऐसा क्या करना चाहिए, जिससे हमारी दिन की शुरुवात अच्छी हो, तो सबसे पहले सुबह उठते हैं। एक से दो गिलास पानी जरूर पीजिए, और बाथरूम और ब्रश करने के बाद तुरंत फ्रेश हो जाए। उसके बाद एक शांत जगे बैठ जाए। और योगा और ध्यान रखे角़े। यानि मेडिटेशन करें जिससे तुम्हारा सारा शरीर स्वस्थ रहेगा और तुम्हारा दिमाग शान्त रहे तुम किसी भी काम को 100% के साथ कर पाएंगे यह तो हो गया आपका फिजिकल और मेंटल मेंटिनेंस इसके बाद आप ब्रेक फास्ट करें कभी भी अपना नाश्ता लेना ना भूले यह सारी चीजें तुम्हारी शरीर को स्वस्थ रखती है अब बात करते हैं नमबर तीन आदत की तीसरी आदत है योर प्राइरिटी आपकी प्राथ मेंता है आपके पूरे दिन की प्लैनिंग आपके कमिंटमेंट में आपके टैक्स रेजिएट यह सब डिपेंड करते हैं कि आप क्या करते हो आपका प्रोफेशन क्या है अगर आप एक स्टूडेंट हो तो यह देखिए कि आज आज आपको कितना घंटा पढ़ना है सबसे पहले कौन सा सबजेक्ट पढ़ना है क्योंकि अगर आप आज उसे टाइम पर फिनिश नहीं करोगे उसे टालोगे तो आप उसे काम में कभी भी सफल नहीं हो पाओगे सुबह का टाइम होता है एकसरसाइज करने क्या या कोई अच्छी बुक पढ़ने का इसलिए आप एक अच्छी बुक पढ़े जिसे पढ़ने के बाद आपका मन सही तरीके से काम करता है आपको सोचने और समझने की शक्ती बढ़ जाती है इसके अलावा आप रोज 6-7 घंटा नींद जरूर लें बहुत ज्यादा चाय या कौफी ना पिए रोज अपने माता पिता या बड़े लोगों से कुछ ग्यान जरूर लें और पूरी काम अपने प्लैनिंग से करें और रात में सोने से पहले अगले दिन का काम यानि अगले दिन आपको क्या करना है असारे प्लैनिंग बना कर रखें रोज करने वाले आदतें को एक डायरी में जरूर लिखें जिसे तुम्हें हमेशा के लिए याद रहेगा तो यह थी मेरी तीन आदतें जिसको अगर तुम अपनाते हो तो आप अपने लाइफ में एक सक्सेसफुल इंसान बन सकते हैं आई हो कि यह वीडियो अच्छा लगा हो अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो कमेंट करके जरूर बताना और वीडियो को लाइक कर दीजिए